हाई दोस्तो दोस्तो आज के इस एपसोड में मैं लेके आया हूँ आपके लिए कि आप कैसे अपने आखों के नीचे के जो डार्क सरकल हैं उनसे कैसे जल्दी छुटकारा पा सकते हैं दोस्तो आखों के नीचे के जो डार्क सरकल या कारे काले घेरे होते हैं वो एक आम समस्या होती है और अक्सर होता यह है कि हमारी ड्राय स्कीन या फिर लंबे समय तक आप रोता है कोई इनसान या फिर कंप्यूटर के सामने बहुत घंटे तक काम करते हैं या बहुत जारा हnies होते हैं और नीज की कमी हो जाती है या फिर कई बार दोस्तों खाने पिने की जो दोसको आदद होती है उसकी वजय से भी हो जाता है चाहँए ऐसे में आखों के जो नीचे जो काले गेरे होते हैं क्या वो दोस्तों बहुत खतरनाक होते हैं स्किन के लिए दोस्तों बात खतरनाक की नहीं होती है लेकिन बात यह है कि वह आपके लिए हेल्दी नहीं होते हैं आप हमेशा ठकेव नजर आते हैं आपके स्किन के जो सुंदर सक्टल है बिल्कुल खतम हो जाएंगे दोस्तो पहला नुसका जो मैं बता देवाला हूँ वो है दोस्तो बादाम के तेल का जी हां दोस्तो बादाम का तेल जो होता है वो स्किन के लिए बहुत लापकारी होता है और इससे आपकी चेहरे की और आखों की जो दोस्तो नर्म स्क सकीन होती है उसके लिए इस लेके फाइदा मंदो करते हैं तो आपको बहुत माते होगा लेकिन आप बादाम का तेल भी इस्तो लोगए तो भी बहुत जादा काफी है और काले घेरों पर हलके हलकी हाथों से मालिश करनी है दोस्तो ऐसा आप करते हैं तो फिर आपको रात भर के लिए इस तेल को लगा रहने देना है सुबह उठकर आपको थंडे पाई से अच्छे से अपनी आँखों को वाश कर लेना है और अगर आप इस पूरे प्रोसेस को इस पूरे उबचार को अगर दोस्तो आप रोजाना करते हैं जब तक कि आपके काले घेरे बिल्कुल अच्छे तरह से ठीक ना हो जाएं तो आपको बहुत फाइदा होगा दोस्तो वैसे तो आपको एक हफ़ती के अंदर ही बहुत अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा और आपको खुद पता लग जाएगा कि आपके सारे काले घेरे कितने जल्दी खतम हो गए हैं लेकिन अच्छे जब पूरे लांग टम के लिए आप इसे कम से कम दो हफ़ते तक जबू करें अगली बात दोस्तो जो सबसे भेट्री दूशका है वह थे खीरे का घीरा बोले तो कुकुमबर जो खीरा जो होता है वह तोचा के यह रंग जो होता है उसको साफ करने के लिए उसको हलका करने के लिए बहुत फायता देता है खास करके दोस्तो जो dark circle होते हैं उसको हटाने के लिए skin को tight करने के लिए सबसे best होता है खीरा दोस्तो खीरा जब आप इस्तमाल करेंगे आप देखेंगे आपकी skin कितनी refreshing हो जाएगी कितनी fresh हो जाएगी तो दोस्तो ऐसे मैं मैं बात बताता हूँ कि आपको ये खीरा इस्तमाल कैसे करना है दोस्तो सबसे पहले आपको एक ताजा खीरा लेना है और उसको एक छोटी सी उसकी slice काटनी है जी हाँ जैसे आप काटते हैं सलाद के लिए वैसे ही आपको एक slice लेनी है slice काट ले और करीब दो slice काटे और उन slice को दोस्तो करीब आदे घड़े के लिए आपको fridge में रख देना है यानि 30 minute के लिए दोस्तो जब आप उसको 30 minute के लिए fridge में रख देंगे उसके बाद आपको करना ये है कि आपको फिर अपने उन slice को दोनों आँखों पर करीब 10-10 minute के लिए रख देना है आप आराम से लेड़ जाएए फिर अपने आँखों पर 10 minute के लिए दोस्तो जब आप फिर अपने आँखों पर आप रख लेंगे उसके बाद आपको दोस्तो अपने साफ पानी से अपने आँखे वाश करनी है दोस्तो इस उपचार को अगर आप लगाता है शिर्फ एक हफता भी इस्तमाल करते हैं तो आप क्यों खुद दिखेगा कि आपके dark circle कितने कम हो जाएंगे आपका रंग कितना हलका हो जाएगा वहां से और आप बहुत refreshing feel करेंगे दोस्तो ये बहुत ही कारगन उसका है और मातर सिर्फ एक हफते में ही आपको इसका बहुत अच्छा result मिलेगा लेकिन दोस्तो कई बार होता है कि आप उपट से चाहिए कितना भी चीज़े लगा लें दोस्तो कभी भी नीन में कमी ना करें अराम से 7-8 घंडे की नीन अच्छी से अच्छे लें दूसरी बात दोस्तो अपने आखों को जादा ना रगड़ें करी लोग अपनी आखें मसलते रहते हैं और इस कारण उनके dark circle और ज्यादा हो जाते हैं तीसरी चीज़ दोस्तो महिलाओं के लिए है खास कर कि जब वो सोएं याद को लाद को जब सोने से पहले अपने मेक अप को अच्छे तरह साफ कर लें ताकि वो उनके आखों पे ज़्यादा एफेक्ट ना करें अगली बात दोस्तो डायरेक्ट सूरज की रोश्ने में कभी काम ना करें ताकि आपके चेहर आपके आँखों पर और आपके चेहरे पर इसके ज़्यादा असर ना हो खूब पानी पीजिए दोस्तो और अच्छे से दोस्तो आप जीए अपनी जिंदगी और सबसे बगली बात ना आप स्मोकिंग करें दोस्तो ना दुम्रपान सिगरेट सिगरेट वगरा सब छोड़ दीजिए जादा चाय कॉफी का स्तमाल ना करें दोस्तो यह सब आपकी हेल्थ के लिए खावी खराब होता है तो दोस्तो यह सब चीज़े आप करते हैं तो आपको बहुत फायदा होने वाला है और आपको जितने भी जो स्किन की समझ्षे हैं डाक सरकल है वो बिल्कुल धीर धीरे खतम हो जाएगा दोस्तो मैं अमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आए हो और अगर आपको अच्छा लगाओ तो दोस्तो हमारे चैनल को जबूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाली अच्छी वीडियो आप तक यही पहुंशते रहे दोस्तो आपने अपना समय दिया इसके